से चार पाँच दिन पहले मुझे मेरे कई सब्सक्राइबर ने ईमेल्स कुछ इस प्रकार के किए कि sir A A credit loan application play store पर उपलब्ध नहीं है, अब इसका लोन नहीं देना है, क्या इसका लोन पूरे तरीके से माफ़ हो गया है? मैंने पूरे तरीके से जल्दबाजी में एक वीडियो बनाई, रात को 11 बजे के आसपास उस वीडियो को पूरे तरीके से अपलोड किया और मैंने बताया कि भैया टेक्निकल फॉल्ट भी हो सकता है, टेक्निकल रीज़न की वजह से भी A A credit loan application जो है वो प्ले स्टोर से रिमूव हो सकती है। दोस्तों इस बात को पूरे तरीके से लोग मानने को तैयार नहीं थे। वो लोगों का ये कहना था कि भैया गूगल जो पॉलिसी लेकर के आने वाला था थर्टी फर्स्ट मई को कि जो भी इलीगल तरीके से काम कर रही है लोन एप्लीकेशन, जो भी अवैध तरीके से लोन एप्लीकेशन काम कर रही है, वो एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर नहीं रहेगी, वो किसी प्रकार से किसी व्यक्ति से कॉन्टैक्ट वगैरह की परमिशन नहीं ले पाएगी। और ये एप्लीकेशन पूरे तरीके से कॉन्टैक्ट की परमिशन ले रही है, लोकेशन की परमिशन ले रही है, व्यक्तियों को पैन कार्ड आधार कार्ड पर लोन तो दे रही है लेकिन उन्हें हजार दो हजार रुपए का लोन दे रही है और उनके पूरे तरीके से मॉर्फ फोटो बना रही है। तो इसीलिए गूगल ने इस लोन एप्लीकेशन को रिमूव कर दिया। आपकी बात बिल्कुल गलत है कि ये टेक्निकल रीजन की वजह से रिमूव हुई होगी। दोस्तों अभी आप साइड में देखिएगा 11 जून है आज, ठीक है, और 11 जून को पूरे तरीके से अगर देखा जाए प्ले स्टोर पर, जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, ए ए क्रेडिट नाम की एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, जिसके लगभग 10 लाख प्लस डाउनलोडर्स हैं। जो व्यक्ति ये कह रहे थे कि लोन एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर पर से ये ए ए क्रेडिट रिमूव परमानेंटली हो गई है, हमेशा हमेशा के लिए हो गई है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं A A credit loan application दोबारा से प्ले स्टोर पर आ गई है। अब आप सावधान हो जाओ, अब आप पूरे तरीके से सतर्क हो जाओ, क्योंकि इसका जो आतंक है वो न्यू यूजर्स को दोबारा से फंसाना चालू हो जाएगा। क्योंकि जो पुराने व्यक्ति हैं वो तो इसके बारे में अच्छे से जानते हैं, बखूबी जानते हैं कि भैया ए ए क्रेडिट किस स्तर की एप्लीकेशन है, किस तरीके से जनता के साथ में फ्रॉड कर रही है, किस स्तर से जनता के साथ में फर्जीवाड़ा कर रही है, किस स्तर से आम जनता को हजार दो हजार रुपए का लोन देकर के ये जो aa kredit loan application लूट रही है, प्रेजेंट में पूरे तरीके से A A credit loan application available है। सवाल उठता है सरकार पर पूरे तरीके से कि भाई जब आप ये लोग चीजों को समझते हो कि भाई ये जो एप्लीकेशन है अवैध काम कर रही है, गलत काम कर रही है, पूरे तरीके से व्यक्तियों को हजार दो हजार रुपए का लोन दे करके उनसे वसूली कर रही है, तो ये एप्लीकेशन अभी तक भी प्ले स्टोर से हट क्यों नहीं पा रही है? पिछले तीन साल से बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो कि इनके आतंक से, जो कि इनके harassment से पूरे तरीके से परेशान आकर के आत्महत्या तक कर लेते हैं, लेकिन गवर्नमेंट इन लोन एप्लीकेशंस को रिमूव करने में पूरे तरीके से असमर्थ है, पूरे तरीके से ये गवर्नमेंट की नाकामयाबी है। आप इस बात को क्या कहते हैं, कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताएं। क्या आपको लगता है गवर्नमेंट पूरे तरीके से इन लोन एप्लीकेशंस को रिमूव करा पाएगी? क्या आपको लगता है गूगल पूरे तरीके से इस स्कैम को बंद कराने में पूरे तरीके से सफल हो पाएगा? Comment सेक्शन खुला है, जरूर बताएं। तो सावधान रहें, गूगल की कोई पॉलिसी वगैरह लागू अभी नहीं हुई है जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं। जो गूगल कहता था थर्टी फर्स्ट मई के बाद पूरे तरीके से लोन एप्लीकेशन परमिशन नहीं ले पाएंगी, वो पूरे तरीके से आज भी अवेलेबल है। आज 11 जून 2023 है, तो आप देख लीजिएगा गूगल की ये नाकामयाबी। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।